Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, हम कर रहे थे Class-9 का चैप्टर नंबर 12, जिसमें हम चार पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हम 110 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। और अब ये इस चैप्टर का आपका लास्ट पार्ट होगा, जिसमें आपका ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 111। राजस्थान के उत्तर पश्चिम का अधिकांश भाग किस सागर का अवशेष माना जाता है? राजस्थान का जो उत्तर पश्चिम का जो अधिकांश भाग है, उत्तर पश्चिम का अधिकांश भाग जो है वो किस सागर का अवशेष माना जाता है? कौन सा ऐसा सागर था जो वहां पे था लेकिन अब नहीं है, तो किस सागर का अवशेष है वो? टेथिस सागर का, टेथिस सागर का अवशेष को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन झीलों को टेथिस सागर के अवशेष के रूप में माना जाता है? राजस्थान में जो झीलें हैं, कुछ झीलें हैं जिनको कहा जाता है ये टेथिस सागर के अवशेष हैं, तो ये कौन सी झीलें हैं जिनको टेथिस सागर के अवशेष के रूप में माना गया है? वो है सांभर, डीडवाना, पचपदरा, लूणकरणसर। ये जो झीलें हैं ये सारे क्या हैं? खारे पानी की झील हैं और इसी वजह से इसको टेथिस सागर के अवशेष के रूप में माना जाता है। सांभर, डीडवाना, पचपदरा, लूणकरणसर ये सभी क्या हैं? एक खारे पानी की झीलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? देखिए ये क्वेश्चन ये बहुत रिपीट हो चुका है, बहुत जगह आ चुका है, तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से आप सभी को पता होगा। हमारी जो अरावली पर्वतमाला है, है ना, जो राजस्थान को बीच में से निकलती है, वो क्या है? विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला भी है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किस प्राकृतिक आकृति को मुख्य जल विभाजक यानी अपवाह तंत्र विभाजक कहा जाता है? राजस्थान में एक ऐसी स्ट्रक्चर प्राकृतिक आकृति है जो कि जल विभाजक है, मतलब राजस्थान को दो भागों में बांट देती है, अपवाह तंत्र को दो भागों में बांट देती है। कौन सी है? तो हम जानते हैं वो अरावली पर्वतमाला ही है। अरावली पर्वतमाला राजस्थान को दो भागों में विभाजित कर देती है, अपवाह तंत्र को दो भागों में विभाजित कर देती है, इसलिए इसे मुख्य जल विभाजक जो है वो प्राकृतिक आकृति है ये अरावली पर्वतमाला, और ये मुख्य जल विभाजक भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में बांटा जाता है? राजस्थान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में बांटा जाता है? तो कौन कौन से भाग हैं? इसको पांच भागों में बांटा जाता है। पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश आ जाता है, आपका अर्ध शुष्क प्रदेश है, अरावली प्रदेश जो पहाड़ी भाग है, पूर्वी मैदानी प्रदेश है और दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश है। दक्षिणी पूर्वी पठारी जिसको हाड़ौती का पठार भी कहते हैं, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, पूर्वी मैदानी प्रदेश, अर्ध शुष्क प्रदेश, अरावली प्रदेश और मरुस्थलीय प्रदेश, ये सब पांच भागों में राजस्थान को सामान्य तौर पे बांटा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के भौगोलिक विभाजन के आधार पर सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र है, जो हमने अभी पाँच टाइप के जो क्षेत्र में वर्गीकृत किया राजस्थान के भौगोलिक भाग को, तो उसमें सबसे बड़ा भाग कौन सा आता है? तो वह है पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश। ये राजस्थान का सबसे बड़ा भाग है, इसमें मरुस्थलीय प्रदेश है वो राजस्थान के सबसे मुख्य भाग है, सबसे बड़ा भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश को कितनी समानांतर पेटियों में विभाजित किया गया है? राजस्थान का जो पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश है उसको कितनी समानांतर पेटियों में विभाजित किया गया है? तो कितनी है ये मरुस्थलीय प्रदेश जो बालुका और स्तूप हैं, जिसमें बांगर और राही, ये तीन समानांतर पेटियाँ हैं, मरुस्थलीय, बांगर और राही। इनकी पहचान क्या है? मरुस्थलीय जो प्रदेश है, मरुस्थलीय जो पेटी है उसमें बालू का स्तूप पाए जाते हैं, है ना, रेत के टीले। बांगर में रेतीली मिट्टी के मैदान पाए जाते हैं और राही में बाढ़ के मैदान पाए जाते हैं। ये राजस्थान का जो पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश है उसको तीन समानांतर पेटियों में बांटा गया है। मरुस्थलीय प्रदेश जिसमें बालू का स्तूप पाए जाते हैं, बांगर जिसमें रेतीली मिट्टी के मैदान पाए जाते हैं। स्तूप का मतलब टीले हो गए, है ना, जो रेत के टीले हैं वो मरुस्थलीय प्रदेश में है। बांगर कैसा है, जहाँ पे रेतीली मिट्टी के मैदान पाए जाते हैं, वहाँ टीले नहीं है, वहाँ मैदान है। और तीसरा कौन सा है, बाढ़ के मैदान जहाँ पाए जाते हैं, जिसको क्या कहते हैं, राही। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की ऊंचाई कितनी है? राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की जो ऊंचाई है, औसतन ऊंचाई देखी जाती है तो वो कितनी है? तो औसतन 150 से 300 मीटर ऊँचा है। राजस्थान का जो पश्चिमी मरुस्थलीय भाग है औसतन 150 से 300 मीटर तक ऊँचा मिलता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में पाई जाने वाली कटकों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में पाई जाने वाली कटकों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? कटक क्या है? कटक क्या है? जब धरातल या धरती पे या भूमि में जब पानी की वजह से कटाव आ जाता है तो, और जब वो कटाव थोड़ा बड़ा हो जाता है वो तो थोड़े उनको कटक कहा जाता है, है ना। तो इन कटकों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है धोरे। धोरे, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। राजस्थान के पश्चिम मरुस्थलीय भाग में पाई जाने वाली जो कटक हैं उनको स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? धोरे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में मूलतः कौन से जिले आते हैं? राजस्थान के जो पश्चिमी मरुस्थलीय भाग है उसमें कौन से जिले आते हैं? तो वह है आपके जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और बाड़मेर। जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर और बाड़मेर जो जिले हैं ये मुख्यतः पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में किस दिशा में 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा निर्मित होती है? राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में किस दिशा में 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा निर्मित होती है? जो पश्चिमी मरुस्थलीय भाग किस क्षेत्र में 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा निर्मित होती है, यह है पूर्वी भाग में। कहाँ होती है ये? पूर्वी भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश में किस दिशा में 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा निर्मित होती है? देखिए, अर्धशुष्क और आपका पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश दोनों के अंदर ही 25 सेंटीमीटर की वर्षा रेखा निर्मित होती है। लेकिन जहां आप बात करते हैं पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश की, तो आपने देखा वो पूर्वी भाग में होती है, जबकि अर्धशुष्क प्रदेश में ये पश्चिमी भाग में निर्मित होती है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश का फैलाव कहाँ कहाँ है? राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश का फैलाव कहाँ कहाँ पे है? तो ये अरावली पर्वतमाला के पश्चिम से उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम तक है, है ना। अरावली पर्वतमाला के पश्चिम में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम तक है अर्धशुष्क प्रदेश का फैलाव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश की औसतन ऊंचाई कितनी है? राजस्थान का जो अर्धशुष्क प्रदेश है, है ना, उसकी जो औसतन ऊंचाई है वो कितनी है? तो देखिए, आपने जब देखा था पश्चिम मरुस्थलीय क्षेत्र की तो वो डेढ़ सौ से तीन सौ मीटर ऊंचे था, लेकिन जब अर्धशुष्क की बात करें तो ये तीन सौ से साढ़े चार सौ मीटर तक ऊंचा है। क्यों? क्योंकि ये अरावली पर्वत श्रेणी के आसपास दिखाई देता है, तो ये अर्धशुष्क प्रदेश होने की वजह से तीन सौ से साढ़े चार सौ मीटर ऊंचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश में मूलतः कौन से जिले आते हैं? राजस्थान का जो अर्धशुष्क प्रदेश है उसमें मूलतः कौन से जिले आते हैं? तो वो आपके आते हैं जालौर, सिरोही, पाली, जोधपुर का पूर्वी भाग, नागौर, सीकर, झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़ और गंगानगर। ये सभी ऐसे जिले हैं जहां अर्धशुष्क प्रदेश का मूलतः हिस्सा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के आंतरिक अपवाह क्षेत्र को क्या कहा जाता है? राजस्थान का जो आंतरिक अपवाह क्षेत्र है, यानी भूमि के अंदर जो जल बहता है उस प्रवाह क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? बांगड़ कहा जाता है। अच्छा, एक बात और, जब हम बात कर रहे थे समानांतर पेटियों की पश्चिम मरुस्थलीय क्षेत्र में, तो आपने एक शब्द पढ़ा था जिसमें, जिसका अर्थ था जहाँ पे रेतीली मिट्टी के मैदान पाए जाते हैं, तो उसको क्या कहा जाता था? बांगर कहा गया। उस समांतर पेटी का नाम क्या था? बांगर। और ये क्या है? बांगड़, इसमें डे है, इस बात में कंफ्यूज मत होइएगा। राजस्थान का जो आंतरिक अपवाह क्षेत्र है उसको बांगड़ कहा जाता है, लेकिन पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र की जो पेटी है उसको बांगर कहा जाता है, जहाँ रेतीली मिट्टी के मैदान पाए जाते हैं। तो बांगड़ और बांगर में कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश में मूलतः उप प्रदेश हैं। राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश में मूलतः उप प्रदेश हैं। उप प्रदेश क्या कहलाते हैं? लूनी बेसिन, शेखावटी भाग, नागौरी उच्च भूमि और घग्गर का मैदान। ये क्या है? ये राजस्थान के अर्धशुष्क प्रदेश में उप प्रदेश के तौर पे देखा जाता है इनको। लूनी बेसिन, शेखावटी भाग, नागौरी उच्च भूमि व घग्गर का मैदान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसे आड़ा वाला पहाड़ कहा जाता है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है। किसे आड़ा वाला पहाड़ कहा जाता है? आड़ा वाला पहाड़ किसे कहा जाता है? हमारी अरावली को ही आड़ा वाला पहाड़ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली का विस्तार कितनी लंबाई में है? अरावली का जो विस्तार है वो कितनी लंबाई में है बच्चों? वो है आपका छह सौ बानवे, सिक्स नाइन्टी टू किलोमीटर, जो है दिल्ली से गुजरात के पालनपुर कस्बे में खेड़ ब्रह्मा तक है। दिल्ली से गुजरात के पालनपुर कस्बे में खेड़ ब्रह्मा तक ये फैला हुआ है छह सौ बानवे किलोमीटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, वह कितनी ऊंची है? अरावली की जो सर्वोच्च चोटी है वो कौन सी है और कितनी ऊंची है? तो अरावली की जो सर्वोच्च चोटी है वो गुरु शिखर है, जो 1722 मीटर ऊंची है। गुरु शिखर, अरावली की जो सर्वोच्च चोटी है वो 1722 मीटर ऊंची है और गुरु शिखर उसको नाम है। कौन से जिले में है ये? सिरोही जिले में माउंट आबू के पास स्थित है ये। सिरोही जिले में माउंट आबू के पास स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जेम्स कर्नल टॉड ने किसे संतों का शिखर कहा है? जेम्स कर्नल टॉड ने किसे संतों का शिखर कहा है? देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना बच्चों, ये काफी रिपीट होते हैं या फिर ये बार बार आने की इनकी संभावनाएं होती हैं। तो ये क्वेश्चन नहीं देखा गया है, लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंस रखता है, ये आ सकता है और भविष्य में बहुत जल्दी किसी न किसी एग्जाम में आएगा, तो हो सकता है आपके REET के एग्जाम में ही आ जाए। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पे थोड़ी नजर ज्यादा रखिएगा। जेम्स कर्नल टॉड ने किसे संतों का शिखर कहा है? तो किसे कहा है? गुरु शिखर, जो हमारे राजस्थान में सबसे ऊंचा भी है। अरावली पर्वत श्रृंखला, ये अरावली, ये हिमालय क्षेत्र और नीलगिरी पर्वत, यानी भारत के जो उत्तर से लेकर दक्षिण तक का जो स्थिति है उसमें बीच में ये सबसे ऊंचा गुरु शिखर पड़ता है, है ना। तो ये संतों का शिखर भी कहा है जेम्स कर्नल टॉड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली को भौगोलिक आधार पर किस प्रकार बांटा गया है? अरावली को भौगोलिक आधार पर किस प्रकार बांटा गया है? तो हम जानते हैं उत्तर पूर्वी पहाड़ी, मध्य अरावली, मेवाड़ की पहाड़ियां जिसको भौराट का पठार भी कहते हैं, और आबू पर्वत, इन उपभागों में बांटा गया है इसको। उत्तर पूर्वी पहाड़ी, मध्य अरावली, मेवाड़ की पहाड़ियां जिसको भौराट का पठार भी कहते हैं, और आबू पर्वत, इन रूप में इसको बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पूर्वी भाग में मुख्यतः कौन से बेसिन शामिल हैं? राजस्थान का जो पूर्वी भाग है उसमें मुख्यतः कौन से बेसिन है?
तो वो है चंबल बेसिन की निम्न भूमि और बनास व माही के बेसिन। चंबल बेसिन की भूमि और बनास व माही का बेसिन यहाँ पर मुख्यतः है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पूर्वी भाग में पाई जाने वाले बाढ़ के मैदान, नदी, कगार, बीहड़ व अंतसरिताएं अंतसरिताएं किस नदी बेसिन का हिस्सा हैं? देखिए, आपने देखा होगा जो बाढ़ के मैदान है ये तो किसी भी नदी के, नदी कगार, बीहड़, आपने चंबल के बीहड़ बहुत सुना होगा, ये शब्द आपने बहुत सुना होगा। तो बीहड़ किसके हैं? बीहड़ क्या है? ये जंगली क्षेत्र हैं जो नदी के कटाव से निर्मित हो जाते हैं। तो बाढ़ के मैदान, नदी कगार, बीहड़ व अंतसरिताएं किस नदी बेसिन का हिस्सा है? तो ये चंबल नदी है जिसका ये सभी हिस्सा है राजस्थान के पूर्वी भाग में। मैदानी, बाढ़ के मैदान, नदी कगार, बीहड़ और अंतसरिताएं। चंबल के बीहड़ आपको पता है, फिल्मों में भी आते हैं चंबल के बीहड़, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बनास बेसिन को किन दो भागों में वर्गीकृत किया हुआ है? बनास बेसिन को किन दो भागों में वर्गीकृत किया हुआ है? तो बनास बेसिन को जो है दो भागों में है, मालपुरा करौली मैदान व मेवाड़ का मैदान। बनास बेसिन को दो भागों में वर्गीकृत किया है, मालपुरा करौली का मैदान और मेवाड़ का मैदान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नदी के मैदान को छप्पन का मैदान कहा जाता है? छप्पन का मैदान, किस नदी के मैदान को छप्पन का मैदान कहा जाता है? ये आप जानते हैं, ये हिस्ट्री के हिसाब से भी काफी इंपॉर्टेंस रखता है ये क्वेश्चन, तो इसका आंसर आपको पता होगा, माही की नदी के जो मैदान है उसी को ही छप्पन का मैदान कहा जाता है। माही नदी के मैदान को ही क्या कहा जाता है? छप्पन का मैदान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश को किन अन्य नाम से जाना जाता है? दक्षिणी पूर्वी पठारी जो प्रदेश है राजस्थान का, उसको किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो आप जानते हैं इसको हाड़ौती का पठार भी कहा जाता है। हाड़ौती का पठार इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाड़ौती का पठार किन जिलों में विस्तारित है? हाड़ौती का जो पठार है ये किन जिलों में है? ये ये बारां, बूंदी, कोटा, झालावाड़, ये चार जिले हैं। इसके अंदर हाड़ौती का पठार का क्षेत्र है। बारां, बूंदी, कोटा और झालावाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? दक्षिणी पूर्वी पठारी या हाड़ौती का जो पठार है उस प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो वो है काली मिट्टी। इस क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में मुख्य नदी कौन सी है? दक्षिणी पूर्वी जो पठारी प्रदेश है उसमें सबसे मुख्य नदी कौन सी है? तो वो है चंबल नदी। यहाँ इस क्षेत्र में सबसे मुख्य नदी चंबल नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल नदी पर निर्मित भैंसरोडगढ़ के निकट जलप्रपात किस नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन आ चुका है और ये इम्पोर्टेंट भी है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। चंबल नदी पर जो निर्मित भैंसरोडगढ़ के निकट जो जलप्रपात है वो किस नाम से जाना जाता है? तो आपको पता होना चाहिए, वो चूलिया जलप्रपात है। कौन सा है वो? चूलिया जलप्रपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऊपरमाल किसे कहा जाता है? ऊपरमाल किसे कहा जाता है? तो ऊपरमाल क्या है? भैंसरोडगढ़ और बिजोलिया के मध्य जो पठारी भाग है उसको क्या कहा जाता है? ऊपरमाल कहा जाता है। भैंसरोडगढ़ और बिजोलिया के मध्य बिजोलिया के मध्य पठारी जो भाग है उसको क्या कहा जाता है? ऊपरमाल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारां व कोटा में कांपीय बेसिन का निर्माण किन नदियों द्वारा हुआ है? बारां व कोटा में कांपीय बेसिन का निर्माण किस नदियों द्वारा हुआ है? तो किन नदियों द्वारा हुआ है? चंबल और सहायक नदियां जो हैं पार्वती और काली सिंध, इन नदियों के द्वारा हुआ है। चंबल और उसकी जो सहायक नदियां हैं पार्वती और काली सिंध, इन तीनों नदियों के द्वारा कांपीय बेसिन का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारां व कोटा में कांपीय बेसिन भाग में कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? ये जो कांपीय बेसिन है इसमें कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? तो इसमें है मुकंदरा व बूंदी की पहाड़ियां। मुकंदरा देखिए बूंदी बारां और कोटा के मध्य है, लेकिन पहाड़ियां कौन सी हैं? बूंदी की पहाड़ियां हैं, मुकंदरा की पहाड़ियां हैं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, इसमें आप कंफ्यूज ना होइएगा। तो बच्चों इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।